अचानक से पीएम मोदी की तारीफ करना चाइना के द्वारा, वहीं ये खबर आना कि RSS के इर्द गिर्द भटक रहा है चाइना का राजदूत और उनका प्रतिनिधि मंडल। आखिर क्या है मामला, आखिर चाइना क्या करना चाह रहा है और क्या अमेरिका की रिपोर्ट सही है चाइना के बारे में? चाइना की मिलिट्री क्या अंदर से खोखली हो चुकी है? जानेंगे चाइना क्या बड़ा एक्शन लेने वाला है जिसकी वजह से भारत के साथ रहना चाह रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को मिलेगा आपको बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अब अचानक से कई सारी चीज़ें हो रही हैं, जो चीज़ें कहते हैं पश्चिम से सूरज उगना। हमने ही आपको ये खबर दी थी और कहा था कि ग्लोबल टाइम्स में पहली बार भारतीय पीएम को लेकर तारीफों के पुल बांधे गए हैं और भारत को लेकर बड़ी अच्छी अच्छी बातें कही गई है, भारतीय इकोनॉमी को लेकर भी अच्छी बातें कही गई है। अब मिंट की एक रिपोर्ट देख सकते हैं आप, इसमें कहा गया कि RSS के हेडक्वार्टर पहुंचे थे चाइना और चाइना के प्रतिनिधि मंडल। हालांकि RSS की तरफ से एक खुलासा किया गया। RSS यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, यहाँ पर चाइना के राजदूत और उनके प्रतिनिधि मंडल नागपुर पहुंचे थे। कहा गया कि हाँ वो नागपुर आए थे, लेकिन वो यहाँ पर नहीं आए थे, हमारे हेडक्वार्टर नहीं आए थे। उनको बताया गया उनके बारे में कि ये जो पहुंचे थे ये ग्रुप चाइनीज स्कॉलर्स का ग्रुप था जो हिंदी में अपने आप को परिपूर्ण करना चाहते थे। ये एक वर्कशॉप पे आए थे। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के तरफ से नागपुर में 7 दिसंबर को एक वर्कशॉप आयोजित किया गया था और ये डेलीगेशन यहाँ पर पहुंचा था। ये बस वहाँ तक ही रहे, ऐसा नहीं है कि ये संघ के हेडक्वार्टर में आए या संघ के किसी बड़े अफसर अधिकारी वगैरह से ये मिले या किसी तरीके से कोई भी डिस्कशन हुआ। आपको बता दें, भारत की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि भारत और चाइना के रिलेशन नॉर्मल नहीं है और तब तक नॉर्मल नहीं हो सकते हैं जब तक कि बॉर्डर पर समस्याओं का समाधान नहीं होता है। भारत की एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने इस चीज़ को साफ कर दिया है। तो फिर सवाल उठता है कि आखिरकार चाइना ये सब कुछ क्यों कर रहा है? चाइना के ग्लोबल टाइम्स के द्वारा अगर पीएम मोदी को कहा जा रहा है कि ये बहुत ही अच्छे हैं और इनके कार्यकाल में बहुत ही अच्छा विकास हुआ है, तो इससे अगर बात करें फायदे की तो फायदा किसे होने वाला है? आप एक तरह से देखें तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि दुश्मन भी अब तारीफ करने को मजबूर हो रहा है, पर दुश्मन यूं ही तारीफ नहीं करता है, कुछ ना कुछ वजह तो जरूर है। आपको बता दें, चाइना की इकोनॉमी में जो झोल है, उस झोल के बाद एक बड़ा डर पैदा हो गया है। और वो डर क्या पैदा हो गया है, धीरे-धीरे चाइना के पब्लिक तक भी पहुंच रहा है। और जहां चाइना के पब्लिक तक ये खबरें पहुंच रही हैं तो कहीं चाइना की पब्लिक विरोध में ना आ जाए, ये एक बड़ा मामला बन रहा है। जिसके बाद ये माना जा रहा है कि चाइना के राष्ट्रपति अपनी छवि को बचाने के लिए कुछ बड़ा कर सकते हैं। और इस कुछ बड़ा में वो क्या करेंगे, तो कहा जा रहा है कि इस कुछ बड़ा में बहुत ज़्यादा ऐसे चांस हैं कि ताइवान के ऊपर एक्शन लिया जा सकता है। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। चाइना ने पांच अमेरिकी मैन्युफैक्चरर जो आर्म्स डील करते थे, आर्म सेल्स करते हैं, ताइवान को हथियार बेचते हैं, उन पर प्रतिबंध लगा दिया है। और ताइवान का क्या कहना है कि आजकल चाइना के बलून्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो यहाँ साइकोलॉजिकल वॉर चल रहा है, एक युद्ध जैसा माहौल है। एक तरफ जहां ताइवान में चल रहा है इलेक्शन का माहौल, और दूसरी तरफ बलून्स भेजे जा रहे हैं, और तीसरी तरफ अमेरिका की कंपनी बेई सिस्टम और इसके अलावे Alliant Aero, Viasat, data link solution, इन सब के ऊपर चाइना ने प्रतिबंध लगाए हुए हैं। ऐसा माना जा रहा है कि चाइना ताइवान की तरफ आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन ताइवान को एक डर लग रहा है, और वो डर लग रहा है कि कहीं ताइवान पर एक्शन लेने के बाद अमेरिका और भारत चाइना के ऊपर एक्शन न ले ले। इसलिए चाइना भारत के साथ रिश्तों को फिलहाल के लिए ठीक करना चाहता है। आपको बता दें, चाइना तो अपने आप को सुपर पावर दिखलाता है, बहुत शक्तिशाली। फिर चाइना को क्या ज़रूरत है कि चाइना भारत की मदद ले या फिर अमेरिका की मदद ले। तो अभी चाइना की जो मीटिंग हुई थी, इस मीटिंग में जिनपिंग ने कई सारे नियमों को बदला है। आपको बता दें, जैसा कि हमने कहा था कि जिनपिंग ने अपने लोगों को अब ये कहा है कि आप वुल्फ वॉरियर की डिप्लोमेसी छोड़ दो और यहाँ पर आप सॉफ्ट नीति अपनाओ, चाइना के बारे में दुनिया को बताओ। और चाइना ऐसा कब करता है, तो आपको बता दें, चाइना ऐसा तब करता है जब चाइना अंदर से कमजोर रहता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए आप। इस आर्टिकल में भी यही बात कहा जा रहा है कि चाइना इस वक्त कई तरह की समस्याओं से जूझा हुआ है। एक तरफ अपने ही घर में इकोनॉमिक डाउनटर्न आ चुका है और नौकरियों से लोगों को निकाला जा रहा है, प्रॉपर्टी की क्राइसिस है, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसा माना जा रहा है कि इन सब के बीच में अपनी जनता का ध्यान भटकाने के लिए ताइवान पर चाइना एक्शन ले सकता है। इस बीच अमेरिका ने एक बड़ा खुलासा किया है और अमेरिका ने ये खुलासा किया है कि दरअसल चाइना की जो मिलिट्री है वो इस वक्त खोखली मिनिस्ट्री है। इन्होंने साफ किया है कि चाइना के मिसाइलों में, इन्होंने बड़े ही अजीब शब्द का इस्तेमाल किया है, चाइना के मिसाइलों में पानी भरा है, ईंधन नहीं। जो दिख रहा है उससे कहीं उलट यहाँ पर हुआ है। अभी हाल फिलहाल में हमने क्या देखा, चाइना की जो 2023 की यात्रा रही, लास्ट लास्ट में इन्होंने अपने रॉकेट फोर्स में उथल पुथल मचा दी है और इस रॉकेट फोर्स में कई सारे लोगों को निकाल दिया गया है, कई सारे के ऊपर भ्रष्टाचार के केस चल रहे हैं, कई सारे जनरल को अरेस्ट किया गया है। तो ऐसा माना जा रहा है कि अगर भ्रष्टाचार की बात सच है तो फिर चाइना की जो ये रॉकेट फोर्स है, दरअसल इस रॉकेट फोर्स में कोई दम नहीं बचा हुआ है और ये रॉकेट फोर्स की हालत बहुत बुरी है। ऐसे में अगर चाइना ताइवान के लिए आगे बढ़ता है तो चाइना को और कोई भी परेशानी नहीं चाहिए, यानी कि चाइना चाहता है कि भारत इस मामले में इंटरफेयर न करे और उससे पहले रिश्तों को सुधारना चाहता है। खैर, अब ये तो आने वाले समय में पता चलेगा कि आगे क्या होता है। इतना आसान नहीं है सारी चीज़ें। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।